हाय एवरीवन, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप लोग के लिए सरस्वती पूजा, होली एंड अभी जो महाशिवरात्रि आने वाला है, जैसे कि येलो का सीज़न चल रहा है अभी टू थ्री मंथ येलो पहना जाएगा, तो उस हिसाब उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए वो makeup क्रिएट की हूँ आप लोग के लिए ट्रेडिशनल टाइप। तो यहाँ पे सबसे पहले स्किन प्रेप की हूँ, मैं स्किन को क्लीन कर ली हूँ पहले एंड इसके बाद टोनर लगाई हूँ। आप चाहो तो रोज़ वाटर भी लगा सकते हो, यहाँ पे सेम वर्क करता है। एंड इसके बाद मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ अपने स्किन के अकॉर्डिंग। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो जेल बेस्ट लगा सकते हो, अगर ड्राई है तो क्रीम बेस्ट, ये निविया ना बेस्ट है, मतलब लगा सकते हो आप, जा सकते हो। अगर नॉर्मल स्किन है तो भी निविया के साथ आप जा सकते हो। तो मॉइस्चराइज़र लगा ली हूँ। मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद आपको कम से कम टू थ्री मिनट वेट करना होता है। वैसे कोई भी प्रोडक्ट लगाते हो तो थोड़ा थोड़ा गैप देना होता है, नहीं तो केकी पैची makeup हो जाएगा। तो मैं इस गैप में क्या कर रही हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करना है, यहाँ पे आईब्रो फिल कर ले रही हूँ। जो आपका एक्चुअल शेप है उसी को ध्यान में फॉलो करते हुए देख रहे हो, यहाँ पे आर्च शेप बनाना होता है इस तरह से। एंड ये शुगर कॉस्मेटिक का पेंसिल है, आप किसी भी ब्रांड का पेंसिल ले लो या ब्राउ पाउडर भी ले सकते हो। अगर आपके आई शेडो पैलेट में लाइट ब्राउन शेड है आपके आईब्रो से मैच करता हुआ, तो वो भी ले सकते हो, उससे भी फिल कर सकते हो। तो अच्छी तरह से मैं फिल कर ली हूँ, देख रहे हो दोनों में फ़र्क दिखा होगा। अब इसके बाद क्या करूँगी, मैं प्राइमर लूँगी। प्राइमर क्या करता है, makeup एंड स्किन के बीच एक बैरियर बना देता है, जो कि makeup हमारे स्किन के अंदर नहीं जाता है। ऑयल जो भी निकलता है वो makeup को केकी पैची नहीं बनाता है। तो प्राइमर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको फ्लॉलेस बेस चाहिए तब makeup का लॉन्ग लास्टिंग चाहिए तो प्राइमर सही सेलेक्ट किया करो। यहाँ पे लैक्मे का मैं लगाई हूँ, जो कि थोड़ा थोड़ा ग्लो भी दे देता है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये प्राइमर। इसके बाद मैं मामा अर्थ का यहाँ पे फाउंडेशन ली हूँ, जो कि आप लगा सकते हो, ऑर्गेनिक है ये, ग्लोई डुई सा लुक देता है। तो अभी विंटर में ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है इस तरह का, मुझे डुई makeup अच्छा लगता है क्योंकि विंटर में थोड़ा ड्राई ड्राई स्किन रहता है, तो उस हिसाब से। एंड नॉर्मल कवरेज है इसका, थोड़ा बहुत ही कम अमाउंट में डॉट डॉट में मैं लगा रही हूँ। आप लोग को लगेगा कि बहुत ज़्यादा लगा रही है, लेकिन देखा आपने कि कितना कम मैंने फाउंडेशन लिया था और थोड़ा थोड़ा करके पूरे में लगाई हूँ। एंड डैम ब्यूटी ब्लेंडर लेना है, उससे डैबिंग मोशन में आपको ब्लेंड करना है, आराम आराम से ब्लेंड करना है। देख पा रहे हो कितना अच्छा बेस होता है। मेरा बेस मुझे खुद मतलब makeup बेस जो है, makeup मुझे खुद को बहुत ज़्यादा मेरा खुद का makeup पसंद आता है, क्योंकि फ्लॉलेस होता है एकदम, ऊपर से थोपा हुआ makeup नहीं लगता। क्योंकि कुछ लोग का क्या होता है, दूर से ही दिखता है हाँ makeup कर रखी है, एकदम भूत बन जाती है। तो उस टाइम मैं कैमरे पे भी उस टाइप का नहीं बताती हूँ, क्योंकि आप कभी भी पब्लिक के बीच जाओगे ऐसा makeup करके तो ऐसा ना कि बुद्धू बन जाओ, ठीक है। तो मैं जो रियलिटी होती है वो बताती हूँ। गाइज, अगर अभी तक आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ लाइक कर ले। एंड ठंड का टाइम था, इस वजह से मैं जैकेट पहन के बैठी थी, क्योंकि लास्ट में मैं साड़ी पहनूंगी।
दिल्ली में ठंड जो है बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इस बीच में makeup करना बहुत ज़्यादा वो होता है, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग के लिए तो कुछ भी कर सकती हूँ। तो यहाँ पे मैं कंसीलर लगा रही हूँ आइज़ के नीचे, जो जो हाई पॉइंट होता है ना उसे हाईलाइट करना होता है, तो कंसीलर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे फेस का फीचर हाईलाइट करना बहुत पसंद है। तो यहाँ पे मैं आइज़ के नीचे हर जगह जो जो यहाँ जॉ लाइन के पास लगाओ, अगर कंसीलर लगाओगे तो आपका जो कॉन्टूर है वो शार्प दिखेगा काफ़ी अच्छा। तो इस तरह से लगा ली हूँ। एंड सेम ब्यूटी ब्लेंडर लेके मैं डैबिंग मोशन में जो प्रोडक्ट जहाँ पे लगाई हूँ वहीं पे ब्लेंड कर रही हूँ, क्योंकि इधर उधर खींचूंगी तो पूरा केक ही पैची पूरा मिक्स हो गया, अजीब सा makeup आपका दिखने लगेगा, ठीक है। तो उस वजह से आप जहाँ पे लगाते हो वहीं पे ब्लेंड करो एंड बिल्कुल कम अमाउंट, आप देखो आइज़ के नीचे भी कम अमाउंट लगाई हूँ, उससे और अच्छा थोड़ा लिफ्टेड फेस दिखता है अच्छे से, नहीं तो केकी पैची होने। इसके बाद मैं यहाँ पे चिक टिंट ली हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसे मैं सेम ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से अपर डायरेक्शन में देख पा रहे हो, इससे फेस ना आपका लिफ्टेड दिखता है। तो इस तरह से ब्लेंड की हूँ एंड ये चिक टिंट जो है वो लगता है आपका रियल ही चिक्स जो है इतना ज़्यादा ग्लो कर रहा है, तो बहुत ही अच्छा लगता है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। ये मैं लगाती रहती हूँ, जब भी नो makeup makeup look करती हूँ तब भी मैं लगाती रहती हूँ। इसके बाद एस क्यू का यहाँ पे पाउडर ली हूँ, क्योंकि बेस को सेट करना ज़रूरी बनता है। अगर बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है तो यहाँ पे आप makeup फिक्सर लगा लो एंड पाउडर से ना सेट करो। मेरी उतना ज़्यादा मतलब ड्राई स्किन नहीं है, नॉर्मल है अभी विंटर में, वैसे समर में तो ऑयली हो जाता है। तो मैं इस देख पा रही ली हूँ एंड क्लीन कर ली हूँ हैंड पे रख के। इसके बाद वो जो एप्लीकेटर है उससे डैबिंग मोशन में पूरे में मैं अप्लाई कर रही हूँ, बिल्कुल एक ही बार लेके, बार बार नहीं लेना है, नहीं तो पाउडरी makeup हो जाएगा, ऊपर से ही दिखेगा ड्राई ड्राई सा आज। तो अब मैं यहाँ पे नेक्स्ट क्या कर रही हूँ, कंसीलर सेम ले रही हूँ। आइज़ के ऊपर मैं तब क्यों नहीं लगाई थी, इस वजह से क्योंकि मैं अपने आइज़ को ना होल्ड करके नहीं रख सकती, मैं इधर उधर देखती रहती हूँ, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे अगर आप कंसीलर लगा के इधर उधर देखोगे तो क्रीज पड़ जाएगा, ठीक है, तब आई makeup आपका अच्छा नहीं होगा। तो अभी मैं लास्ट में यहाँ पे कंसीलर थोड़ा बहुत कम अमाउंट में ही मैं लगाई हूँ, आप लोग को दिख रहा होगा कैमरे पे। लेकिन इसके बाद मैं क्या करूँगी, सेम वही पाउडर लेके एंड इसे सेट कर लूँगी। तब अब क्या होगा, अब क्रीज नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब आई makeup एकदम अच्छे से शार्प दिखेगा, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर फॉलो किया करो। अगर क्रीज पड़ गया कंसीलर लगा तो उससे पहले सेट कर लो, उसके बाद पाउडर से सेट करना। एंड यहाँ पे नेक्स्ट मैं माई ग्लैम का पैलेट ली हूँ थ्री वाला, जिसमें कॉन्टोर, हाईलाइटर एंड ब्लश तीनों मिल जाता है आपको। तो इसमें से कॉन्टोर लेके, क्योंकि ब्लश तो मैं पहले लगा ली हूँ, तो कॉन्टोर लेके एंड फेस को कॉन्टोर कर रही हूँ। कॉन्टोर क्या करता है, हमारे फेस को चीजल दिखाता है, पतला दिखाता है। अगर आप किसी शेप में लाना चाहते हो अपने फेस को तो कॉन्टोरिंग के थ्रू ला सकते हो। तो इस तरह से मैं कॉन्टोर कर रही हूँ। जॉ लाइन के नीचे भी अगर आपके पास डबल चिन है तो वहाँ पे भी कर सकते हो। एंड इसके बाद नेक्स्ट सेम पैलेट में से मैं यहाँ पे हाइलाइटर लेके लगा रही हूँ। हाइलाइटर इसका क्या है, सिंपल सटल काफ़ी अच्छा है, चंकी पार्टिकल नहीं है, दूर से बहुत ज़्यादा लाउड होके मतलब नहीं दिखता, ऐसा लगता है कि आपका ही स्किन ग्लो कर रहा है। तो मुझे पर्सनली मतलब इसी टाइप का हाइलाइटर पसंद है, बाकी आप लोग को जिस टाइप का पसंद है तो दूसरा भी लगा सकते हो। तो इस तरह से कर ली हूँ। एंड इसके बाद एक ब्राउन शेड लेके अब आई makeup की बारी है। क्रीज एरिया पे मैं लाइट ब्राउन शेड लेके क्रीज को डिफाइन कर रही हूँ, क्योंकि क्रीज डिफाइन होना चाहिए, कोई भी सिंगल कलर पूरा आई पे लगा के नहीं छोड़ना चाहिए। तो थोड़ा सा ब्राउन कलर लेके एंड उसे क्रीज एरिया पे लगा के एकदम स्मॉल ब्रश ली हूँ, देख पा रहे हो, क्योंकि मुझे मतलब स्पेशली क्रीज पे ही फोकस करना है। तो क्रीज पे ब्लेंड कर दी हूँ। ब्लेंडिंग में ध्यान दिया करो, जितना देर ध्यान दोगे, देखो प्रोडक्ट बहुत कम लगाई हूँ, दोनों आइज पे मैं आज एक साथ ही कर रही हूँ। इसके बाद मैं इस पैलेट में से येलो शेड ले रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, पिगमेंटेड भी है। ये मेकअप रेवोल्यूशन का पैलेट है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद, मेरा फेवरेट है। तो इसे ब्रश की टिप से ली हूँ एंड पूरे आईलिड पे जो हो जो है वो प्लेस कर दी हूँ एंड उसे साथ साथ ब्लेंड भी करती जा रही हूँ, मतलब डैबिंग मोशन में ही ब्लेंड करती जा रही हूँ। तो इस तरह से बिल्कुल लाइट अच्छा सा, मतलब इतना अच्छा makeup है कि आप कभी भी कर सकते हो, हल्दी फंक्शन में भी कर सकते हो, ये आई makeup काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। एंड इसके बाद सेम उसी पैलेट में से मैं ब्लैक शेड ली हूँ, एक एंगुलर ब्रश ली हूँ जो कि जिससे हम आईब्रो फिल करते हैं। एंड इसके बाद आई सॉरी हाँ आईलाइनर लगा रही हूँ यहाँ पे। आईलाइनर की तरह विंग नहीं ड्रॉ कर रही हूँ, बिल्कुल थोड़ा सा छोटा सा, क्योंकि मैं यहाँ पे अगर लाइनर लगाती तो वो थोड़ा सा बोल्ड दिखता, हार्श मतलब एकदम बहुत ज़्यादा हार्ड दिखता, तो मैं सॉफ्ट makeup को रखना चाह रही थी, क्यूट सा, ठीक है। तो इस वजह से मैं यहाँ पे उसी आई शेडो से यहाँ पे आईलाइनर मतलब लगाई हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे काजल ली हूँ मेबलिन का, और वाटर लाइन पे अच्छी तरह से लगा रही हूँ, थोड़ा थिक लगा रही हूँ मैं। एंड उसे एक ब्राउन शेड लेके लाइट ब्राउन ब्रश में एंड उसे स्मज करूँगी, क्योंकि स्मोकी लुक ज़्यादा अच्छा लगता है। क्योंकि मैं आज ऑक्सीडाइज ज्वेलरी के साथ treaditional makeup कर रही हूँ, तो इस तरह का ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे पर्सनली। इसी टाइप का makeup मुझ पे अच्छा लगता है, क्यूट सा, ठीक है। तो इस तरह से स्मज कर ले अच्छी तरह से, बिल्कुल आराम आराम से आपको करना है, बहुत जल्दी जल्दी में करोगे तो इधर उधर खींच के पूरा ख़राब कर लोगे, देख पा रहे हो। तो अब दोनों आइज में मैं कर ली। इसके बाद यहाँ पे लिप लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ। लिप लाइनर इस वजह से ड्रॉ करना चाहिए ताकि लिप्स को, आपके लिप को फ्रेम मिल जाए। नोज कंटूर करना, लिप लाइनर, आईब्रो फिल करना, ये सब बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ये सब फेस का फ्रेम होता है। तो इसे कर ली हूँ। शुगर कॉस्मेटिक का ये लिपस्टिक है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, एकदम बाद में पाउडर मैट हो जाता है लगाने के बाद। अभी तो क्रीमी टेक्सचर देगा, बाद में थोड़ी ही देर बाद। तो मुझे लिपस्टिक बुलेट लिपस्टिक ही पसंद है, तो इसे लगा ली हूँ। अब इसके बाद मैं ऑफ कैमरा साड़ी पहन के आती हूँ।
तो ये येलो एंड ब्लैक में साड़ी है। इस साड़ी का हॉल जो है वो जल्द ही नेक्स्ट वीडियो या उसके बाद जाएगा हमारे चैनल पे, तो आप ज़रूर मीशो से है, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल में है, तो बाय कर सकते हो। यहाँ पे ऑक्सीडाइज में नोज पिन पहनी हूँ एंड इसके बाद ये लॉन्ग नेकलेस सेट पहनी हूँ क्योंकि ट्रेडिशनल वेयर पे ओपन पल्लू पे इसी टाइप का अच्छा लगता है। छोटी सी बिंदी लगाई हूँ एंड ये झुमका इयरिंग्स में मैं झुमका पहनी हूँ क्योंकि मुझे आज हैवी ही पहनना था। makeup काफ़ी ज़्यादा मतलब लाइट सिंपल है तो इस तरह का अच्छा लगता है। इसके बाद ये बैंगल मैं कहीं गई थी नैनीताल, वहाँ से लाई थी, तो मेरा मन हुआ कि टू थ्री कलर में मिक्स मैच करके पहने ट्रेडिशनल वेयर पे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस तरह से एक ही हैंड में मैं पहनी हूँ, रिंग पहनी हूँ। सो गाइज ये रही मेरी फाइनल लुक। आई होप आप लोग को पसंद आई हो। पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा और किसी तरह का वीडियो देखना है वो भी कमेंट कीजिए।